Welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज हम पढ़ेंगे क्लास रेप्टिलिया के बारे में, यानी जो वर्ग सरीसृप है उनके बारे में, जिसमें हम बात करेंगे जनरल करेक्टर्स, यानी जो सामान्य लक्षण हैं उनके बारे में, जो सरीसृपों के जो सामान्य यानी इनके कौन-कौन से लक्षण जो पाए जाते हैं। साथ ही साथ हम ये भी पढ़ेंगे कि जो सरीसृपों का वर्गीकरण किस तरह से किया गया है। इन दोनों बातों को हम इस वीडियो में जानने का प्रयास करेंगे। रेप्टाइल्स को हिंदी में सरीसृप कहते हैं। शुरू करते हैं इसमें। सबसे पहले यहाँ आपको इसके कुछ रिप्रेजेंटेटिव एग्जाम्पल्स आपको पता होने चाहिए, यानी सरीसृप में कौन-कौन से एनिमल शामिल होते हैं। इसमें अपने आसपास जो दिखाई देते हैं उसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे आपके आसपास आपने देखा होगा टोर्टोइज देखा होगा, टर्टल देखा होगा, अलग-अलग प्रकार के जो स्नेक हैं, सांप होते हैं, उनको आपने देखा होगा। बहुत सारी जो लिजर्ड होती है, जैसे आपके घरों में भी छिपकली पाई जाती है, वो भी इसके अंदर शामिल है। इसके अलावा मॉनिटर जो लिजार्ड होती है वो भी इनमें पाई जाती है। क्रोकोडाइल्स जो होते हैं वो भी इनमें पाए जाते हैं। इनको मद्देनजर रखते हुए, इनको ध्यान में रखते हुए हम लोग इसके सामान्य लक्षणों की बात करेंगे, ताकि हमारे लिए इनके लक्षणों को याद रखना, समझना आसान हो सके। यहाँ पर हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि इससे पहले जितने भी हमने एनिमल्स पढ़े हैं, यानी कि जो कोर्डेटा में हमने पाइसेज को भी पढ़ा है, एम्फीबियंस को भी पढ़ा है। पाइसेज और एम्फीबियंस पानी पर पूरी तरह से डिपेंडेंट होते हैं, लेकिन रेप्टिलियन ऐसे एनिमल्स होते हैं, यानी इसके अंतर्गत जो शामिल एनिमल्स ऐसे हैं वो पूर्ण रूप से स्थल पर रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। इसके पीछे कई रीजन हैं, उनको हम जानेंगे आगे। शुरू करते हैं इसमें सबसे पहले कुछ टर्मिनोलॉजी के बारे में। First, study of Reptilia is called herpetology. सरीसृपों का अध्ययन हर्पेटोलॉजी कहलाता है। Golden age of Reptilia is Mesozoic. Mesozoic को गोल्डन एज ऑफ रेप्टिलिया कहा जाता है, ये आप ध्यान रखेंगे।
फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल एनिमल, ये पहले ऐसे एनिमल्स हैं जो सक्सेसफुली टेरेस्ट्रियल हैबिटाट पर रहने के लिए अनुकूलित हैं। हमारे जितने भी वर्टिब्रेट्स में कहें चाहे कॉर्डेट्स में अभी बात करें तो कॉर्डेट्स में भी ये टेरेस्ट्रियल हैबिटाट पर जो स्थल भाग होता है वहाँ पर रहने के लिए पूरी तरह से अनुकूलित होते हैं। इससे पहले कोई भी एनिमल्स स्थल पर रहने के लिए पूर्णतः अनुकूलित नहीं होता है। एम्फीबियंस कुछ हद तक पानी के बाहर रहते हैं लेकिन पूर्णतः वो पानी के बाहर नहीं रह सकते। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसी क्लास Reptilia में कि जिसमें हम सामान्य लक्षण पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसका वर्ड का मतलब समझते हैं कि जो Reptilia वर्ड है यानी जो सरीसृपों का जो शब्द का जो क्या मतलब होता है। The class name refer to their creeping और क्राउलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन। आपने छिपकली को चलते हुए देखा होगा, क्रोकोडाइल को चलते हुए देखा होगा। वो अपनी जो सतह होती है या जो सरफेस होती है उससे चिपक कर चलते हैं, यानी वो रेंग कर चलने वाले होते हैं। क्रीपिंग उनका लोकोमोशन होता है। इस वजह से इसको नाम दिया गया है Reptilia, क्योंकि वो क्रीपिंग एनिमल्स हैं, चिपक कर चलते हैं, क्राउलिंग रेंग कर चलने का उनमें लोकोमोशन पाया जाता है। और जो ये वर्ड ओरिजिनेट हुआ है रिपेरे, इसका मतलब ओ या हमको रेप्टम, इसका मतलब होता है टू क्रीप और क्रावल, यानी जो रेंग कर चलते हैं उनको हमने Reptilia नाम दिया है। और आप इसके जितने भी एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे स्नेक है, सांप है, वो भी रेंग कर ही चलता है। आप सबसे पहले इसमें हैबिटाट देखते हैं कि ये कहाँ पर पाए जाएँगे। आपको ये विदित हो गया कि ये फर्स्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल एनिमल हैं, तो ये जनरली आराम से स्थल भाग पर आराम से हमें देखने को मिलेंगी। तो इनमें जो अधिकांश जो इनके सदस्य हैं वो टेरेस्ट्रियल यानी जो स्थल भाग होता है, यानी जो धरती का जो भूमि वाला भाग होता है वहाँ पर रहने के लिए अनुकूलित होते हैं। लेकिन कुछ एनिमल्स हैं जो कि पानी में रहते हैं लेकिन पूरी तरह से डिपेंडेंट नहीं होते हैं। ये आप जानते हैं, जैसे क्रोकोडाइल आपको पानी के नज़दीक, पानी जहाँ होगा उसके नज़दीक मिल जाएगा आपको। अगर इनका शरीर के विभाजन की बात करें यानी इसके बॉडी का डिवीजन की बात करें तो इसकी body head, neck, trunk and tail में विभक्त होता है। डायग्राम से समझते हैं। आगे वाला जो भाग है, जैसे छिपकली का आगे वाला, ये हाउस लिजार्ड है, आपके घर में जो पाई जाती है, इसको घरेलू छिपकली कहते हैं। आगे वाला भाग है ये हेड रीजन है, यानी इसका जो सिर है। इसके बाद में यहाँ इनमें गर्दन पाई जाती है, नेक रीजन पाया जाता है।
इसके बाद में जितना भी पार्ट है इसका ये ट्रंक रीजन बनाता है और उसके बाद में इसकी पूंछ आती है। ये इसकी बॉडी के पार्ट हैं। ऐसे ही क्रोकोडाइल में भी इस तरह का कंपार्टमेंट आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम समझते हैं इसी की जो बॉडी संरचना है उनके बारे में। देखो, हमें जितने भी करेक्टर्स याद करने होंगे, आपको लग रहा होगा कि याद करने में थोड़ी मुश्किल होगी, तो आपको कोई मुश्किल नहीं होगी अगर आप इनके एग्जाम्पल को ध्यान में रखते हुए, आप इनके जो उदाहरण हैं उनको ध्यान में रखते हुए अगर इनके जो करेक्टर्स हैं, जो लक्षण हैं उनको याद करने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली आपको ईजिली याद हो जाएंगे। लेकिन जब तक आप एग्जाम्पल ध्यान में नहीं रखेंगे तब आपको एग्जाम्पल, इनके जो लक्षण हैं वो भी याद नहीं हो पाएंगे। अब हम इसके संरचना के बारे में बात करें, बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो body is covered by dry, rough, non glandular and cornified skins. इनकी जो स्किन होती है वो कैसी होती है? एक ड्राई होती है। ड्राई मतलब बिल्कुल शुष्क। क्यों होती है? क्योंकि इसमें ग्लैंड्स इस तरह की कोई पाई नहीं जाती है, यानी इसकी जो बाहर का जो कवर है, बाहर की जो स्किन है, उसमें किसी तरह की कोई ग्रंथि नहीं पाई जाती है। कुछ अपवाद जरूर मिलेंगे। कॉर्निफाइड यानी जो केराटिन से युक्त से बनी हुई स्किन्स पाई जाती है, यानी वहां पर ग्लैंड्स का अभाव होने के कारण इसको बिल्कुल ड्राई स्किन पाई जाती है। जैसे आपने मॉनिटर जो लिजार्ड है, जिसको जनरली लोग गोहे के नाम से जानते हैं, ये मॉनिटर लिजार्ड है, मॉनिटर लिजार्ड जिसको आप अपने आसपास भी देखते हैं। राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थल एरिया में इनकी संख्या बहुत सारी है, आप वहां पे भी देख सकते हैं। कुछ में अपवाद स्वरूप ग्लैंड्स पाई जाती है, जैसे कि मेल जो लिजर्ड होती है, लिजार्ड का मतलब छिपकली से है, जो आपके आसपास आपको देखने को मिलती है, छिपकली। यानी मेल जो लिजर्ड होगी उसमें फीमोरल ग्लैंड पाई जाती है, ये उसकी स्किन में पाई जाने वाली ग्रंथि है, बाकी किसी प्रकार की दूसरी ग्रंथि नहीं पाई जाती है। Snakes and lizard shed their scales as skin cast. देखो, स्किन जो है हर एनिमल्स बाहर निकालते रहते हैं, लेकिन अपन खुद भी इस अपनी भी स्किन एक दो महीने में रिप्लेस हो जाती है। लेकिन स्नेक और लिजर्ड में क्या होता है, पूरी जो बाहर की जो स्किन है वो एक साथ बाहर निकाली जाती है, क्योंकि जैसे जैसे इनका आकार बढ़ता है वो अपनी स्किन को निकालते हैं, शेड आउट करते हैं, बाहर फेंकते हैं उसको, तो नई स्किन जनरेट होती है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं मॉल्टिंग।
जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो, यहाँ स्नेक के जो ये अलग से स्किन है, ये इसको बाहर छोड़ रहा है धीरे धीरे, इसके बॉडी के ऊपर नई स्किन आ चुकी है। इस तरह आपको कई लिजर्ड में आप देख पाएंगे, अपने आसपास भी देख पाएंगे कि वो इस तरह के पर्टिकुलर स्किन को निकालने का काम करती है, बॉडी से बाहर करने का काम करती है। एक्सोस्केलेटन की बात करें यानी बाह्य कंकाल की बात करें तो जो आपको दिखाई दे रहा है, जो बाहर रूप से जो दिखाई दे रहा है, ये इसका एक्सोस्केलेटन है, बाह्य कंकाल है। जैसे हॉर्नी एपिडर्मल स्केल्स, जो बाह्य जो एपिडर्मल स्केल्स हैं, सल्क हैं, बोनी स्क्यूट्स, जैसा कि आपको यहाँ टोर्टोइज में जो दिखाई दे रहा है, बोनी प्लेट्स और बोनी प्लेट्स पाई जाती हैं। इसके अलावा पेंटाडेक्टाइल, जैसा कि इनके जो अंगुलियां होती है पैरों में, हाथ और पैरों में, ये पेंटाडेक्टाइल होते हैं, यानी इनमें पांच फिंगर्स पाई जाती हैं और इन फिंगर्स के आगे की तरफ इनकर्ड क्लास पाए जाते हैं, नाखून पाए जाते हैं। जैसा कि आप यहाँ वेरेनस में देखो, गोहे में, यहाँ आपको जो हेड भाग है, यहाँ आपको बहुत सारे वो क्लोज दिखाई देते हैं। ऐसे ही टोर्टोइज में भी आपको क्लोज दिखाई देंगे। स्नेक में लिम्स एब्सेंट होते हैं, पैर नहीं पाए जाते हैं, सो इनमें क्लो नहीं पाए जाते हैं। Two pairs limb are present, दो जोड़ी, दो जोड़ी का मतलब हो गया चार पेयर, टोटल कुल मिलाकर चार पैर पाए जाते हैं। चार पैर, तभी तो हमने इसको टेट्रापोडा सुपर क्लास के अंतर्गत शामिल किया है। तो इसमें चार पैर पाए जाते हैं। इन स्नेक, सांपों में, एंड सम लिजर्ड, और कुछ छिपकलियां ऐसी होती हैं जिनमें लिम्स नहीं पाए जाते हैं, वो लिम्ब लेस होते हैं, उनमें पैर नहीं पाए जाते हैं। जिसमें एग्जाम्पल है हमारे पास में ओफियोसोरस। ओफियोसोरस जो छिपकली है उसमें लिम्ब नहीं पाए जाते हैं, पैर नहीं पाए जाते हैं। यहाँ जो आपको डायग्राम दिखाया गया है, ये जो छिपकली है, ये एक छिपकली है, सांप नहीं है, आप कंफ्यूज नहीं होंगे। ओफियोसोरस एक छिपकली है और इसमें पैर नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट हम समझते हैं क्लास Reptilia के सामान्य लक्षणों को और आगे बढ़ाते हुए हम और करेक्टर समझते हैं। स्कल की बात करें, स्कल इनमें मोनोकोंडाइलिक होगा, हमें जो मोनोकॉन्डाइलिक का मतलब क्या हो गया, हमें ये ध्यान में रखना है, जो एम्फीबियंस हैं उनमें डाइकॉन्डाइलिक होता है, Reptilia होते हैं उनमें मोनोकॉन्डाइलिक होता है, एवीज आगे जो पढ़ेंगे वो भी मोनोकॉन्डाइलिक होते हैं, लेकिन जो मैमल्स होते हैं वो डाइकॉन्डाइलिक होते हैं। यानी स्कल की कॉन्डाइल के आधार पर, ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल के आधार पर मैमल्स एंड एम्फीबिया डाइकॉन्डाइलिक होते हैं, Reptilia एवीज मोनोकॉन्डाइलिक होते हैं, क्योंकि इनमें एक ही ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल पाया जाता है, सिंगल ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल पाया जाता है। Centrum of vertebrae is procoelous, जो वर्टिब्री होती है यानी इसकी जो कशेरुकाएं होती है वो प्रोसिलस प्रकार की होती है। प्रोसिलस में क्या होता है, आगे वाला भाग उत्तल होता है और पीछे वाला भाग अवतल होता है। Caudal vertebrae form chevron bone, एक बोन बनती है सेवरोन बोन, वो आप ध्यान रखेंगे, जिसको चेवरोन बोन भी कहते हैं। चेवरोन हड्डी का निर्माण करती है, जो कि कोडल, जो पूंछ की जो कुछ कशेरुकाएं क्या है आपस में मिलने के बाद में चेवरोन बोन का निर्माण करती है। यानी ये रेप्टिलियंस की स्पेसिफिक विशेषता है कि इसमें चेवरोन बोन्स पाई जाती है। इसके अलावा ribs and true sternum present होते हैं। इसमें जो पसलियां होती है वो पाई जाती है और स्टर्नम, स्टर्नम का आशय यहाँ पर है जहां से रिब्स दो भाग दो तरफ से जुड़ती है, एक तो वर्टिब्री से जुड़ जाती है और दूसरी तरफ जो वेंट्रल सरफेस है यानी जो अधर भाग होता है वहां पर एक स्ट्रक्चर पाई जाती है, उससे आके जुड़ता है। जैसे मनुष्य में आपको रिब्स की स्ट्रक्चर देखा होगा आपने, इस तरह रिब्स जो पाई जाती है ये आगे वाले भाग, हम कहें अधर की तरफ जो भाग होता है वहां से रिब्स जो जुड़ती है वो स्टर्नम भाग कहलाता है और पीछे की तरफ वर्टिब्रल कॉलम से जुड़ा होता है। तो जो ये स्टर्नम होता है ये रेप्टिलियंस में पाया जाता है। ओके, अब हम बात करते हैं सेंसरी सिस्टम की, संवेदी जो तंत्र है उसके बारे में। एक्सटर्नल ईयर एब्सेंट, सबसे पहले कान के बारे में बात करते हैं। कान इनमें बाहरी रूप से, बाहरी जो कर्ण है वो इनमें नहीं पाया जाता है।
टिम्पेनम रिप्रेजेंट ईयर, इनमें टिम्पेनम पाया जाता है जो कि वाइब्रेशन को रिसीव करने का काम करता है। जो कंपन होंगे आसपास के वातावरण में उनको रिसीव करने का काम करता है और ये संवेदनाओं को रिसीव करने के बाद में आसपास होने वाली आवाज़ों को कुछ हद तक पहचानने का काम करता है। लेकिन ये वाइब्रेशन की गति उच्च होनी चाहिए या इसके जो फोर आगे वाला जो हेड रीजन है वो धरती से चिपका हुआ पाया, पाया जाना चाहिए ताकि इसके जो लोअर जो है उससे जुड़ी हुई क्वाड्रेट बोन के थ्रू ये टिम्पेनिक मेम्ब्रेन तक मैसेज जा सके। यानी इनमें उच्च स्तर का डेवलपमेंट नहीं होता है सेंसरी सिस्टम का, सुनने की शक्ति इतनी नहीं पाई जाती है, कुछ वाइब्रेशन को ही ये रिसीव कर पाते हैं। Lateral line system absent. A special organ called Jacobson present on roof of buccal cavity. एक स्पेशल ऑर्गन, एक विशेष अंग पाया जाता है जिसको कहते हैं जैकोबसन। ये आप नाम ध्यान रखेंगे, जैकोबसन जो ऑर्गन पाया जाता है वो इनमें ऑल्फैक्टरी ऑर्गन के रूप में काम आता है। ऑल्फैक्टरी का मतलब ये हुआ कि वो सूंघने का काम करता है, यानी कोई स्मेल होगी उसको सूंघने में, उसको स्मेल करने में मदद करेगा। और ये जो जैकोबसन ऑर्गन पाया जाता है वो स्नेक में, यानी जो सांप होते हैं उनमें, और लिजर्ड जो होती है यानी जो छिपकलियां होती है उनमें पाया जाता है। इसकी स्थिति जो बक्कल कैविटी होती है, जो मुख्य गुहा होती है, उसकी छत की तरफ यानी उसके ऊपर की तरफ पाया जाता है। डायग्राम के थ्रू इसको समझते हैं। जैसा कि यहाँ पर डायग्राम में हमें स्नेक का हेड रीजन जो दिखाया गया है, ये स्नेक का हेड रीजन है जिसमें आपको टंग दिखाई दे रही है, यानी इसकी जीवा दिखाई दे रही है, और इसकी जो जीवा होती है वो बाईफिड होती है, दो भागों में विभक्त होती है। इसके ये माउथ भाग हो गया इसका, तो इसके ऊपर की तरफ जो छत वाला भाग है वहाँ जैकोबसन ऑर्गन पाया जाता है। और ये जैकोबसन ऑर्गन क्या होता है, ये इसका ब्रेन वाला रीजन है, ये ब्रेन का जो रीजन है वहां से ये नर्व्स के थ्रू कनेक्ट रहता है। और ये जैसे ही कोई बाहरी वातावरण में स्मेल होगी उसको सेंस करता है और उसके प्रति जो भी रिएक्शन होगा स्नेक का और लिजर्ड का वो अपना संपादित करते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम की। जैसा कि पाइसेज में, एम्फीबियंस में क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, ऐसे ही रेप्टिलियंस में भी क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इसमें जो हृदय होता है यानी जो हार्ट होता है, यूजुअली थ्री चैम्बर्ड, यानी उसमें तीन चैम्बर पाए जाते हैं। तीन चैम्बर यानी तीन कक्ष पाए जाते हैं, जिनमें two auricle and one ventricle. उसमें से दो तो हो गए आलिंद और एक हो गया निलय। लेकिन फोर चैम्बर्ड इन क्रोकोडाइल्स, जो क्रोकोडाइल है, जो मगरमच्छ वाला हम ऑर्डर पढ़ेंगे, उसमें फोर चैम्बर, उसमें चार चैम्बर पाए जाएँगे, यानी उसमें दो ओरिकल और दो वेंट्रिकल पाए जाएँगे। इसके अलावा साइनस विनोसस लेस डेवलप होता है एंड ट्रंकस आर्टेरियोसस तो एब्सेंट ही होता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये दो स्पेशल चीज क्या आ गई, sinus venosus and truncus arteriosus. जैसा कि हम एम्फीबियंस और पाइसेज में पढ़े हैं इन दोनों के बारे में, क्योंकि वहां पर दो चैम्बर हार्ट पाए जाते हैं। अब ऐसा तो है ही नहीं ना कि हार्ट एक साथ ही चार चैम्बर बन जाएंगे। जहां हमने पाइसेज में दो चैम्बर हार्ट पढ़े हैं, दो चैम्बर हार्ट में थोड़े थोड़े सैक लाइक स्ट्रक्चर पहले बनना शुरू हो जाते हैं, या हम कहें उसके पास में जो कनेक्ट होने वाली, जैसे इस तरह समझते हैं, जैसे एक आलिंद है, ये एक आलिंद, वीनस हार्ट की बात कर रहे हैं, मछलियों के हृदय की बात कर रहे हैं, ये आलिंद है और ये निलय है, और ऑरिकल एंड वेंट्रिकल है। इसमें जो ब्लड कनेक्ट रहता है जिस नली के थ्रू और यहाँ से जब जाता है तो क्या लोअर एनिमल्स में क्या है, यहाँ वाली वेसल्स थोड़ी फूल जाती है क्योंकि उनको रिक्वायरमेंट इस तरह की रहती है। यहाँ पर भी ये फूल जाती है। जैसे जैसे उद्विकास हुआ, इसका जो यहाँ फूलना था वो कम हो गया और इसमें कंपार्टमेंट शुरू हो गए। ऐसे ही इस दूसरे में भी कंपार्टमेंट शुरू हो गए। तो ये जो फूलने वाला था, यानी जो साइनस विनोसस और ट्रंकस आर्टेरियोसस जो स्ट्रक्चर बन रही थी, ये रिग्रेट होती रहती है, यानी कम होती रहती है। इसकी जो फूलने की जो यहाँ पर वेसल्स हैं वो छोटी सी डायमीटर में कम होती रहती है, कोई इस तरह का कोई चैम्बर फॉर्म नहीं करती है, जिससे क्या है, हम जैसे जैसे और आगे बढ़ेंगे ये पूरी तरह से एब्सेंट हो जाएंगे। तो जब हम Reptilia की बात करें तो यहाँ पर साइनस विनोसस तो बहुत ही कम विकसित होता है और ट्रंकस आर्टेरियोसस तो एब्सेंट ही हो जाता है। लेकिन पाइसेज और एम्फीबियंस में ये पूरी तरह से डेवलप होते हैं क्योंकि वहां पर इनको आवश्यकता है।
यहाँ हम डायग्राम के थ्रू देखो, यहाँ पर एम्फीबियंस को एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ थ्री चैम्बर हार्ट पाया जाता है, टर्टल में थ्री चैम्बर हार्ट पाया जाता है, लेकिन क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर पाया जाता है। ये इस तरह से अरेंज रहता है, ये ऑरिकल, ये भी ऑरिकल और ये वेंट्रिकल होता है। यहाँ बर्ड्स एंड मैमल्स में हम पढ़ेंगे कि फोर चैम्बर हार्ट पाया जाता है, चार चैम्बर वाला, चार कक्षों वाला हृदय पाया जाता है। लेकिन Reptilia में आप ध्यान रखेंगे थ्री चैम्बर हार्ट ही पाया जाता है और एक वेंट्रिकल पाया जाता है। डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, यानी जो पाचन तंत्र है वो रेप्टिलियंस में पूरी तरह से विकसित होगा, यानी कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है। यहाँ पर एनएस नहीं पाए जाकर क्लोइका पाया जाता है। क्लोइका जिनमें urinary system, excretory system and reproductive system की ओपनिंग हो, ऐसा स्थान क्लोइका कहलाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसी में टीथ की, दांतों के बारे में बात करें तो दांतों में अलग-अलग प्रकार के पाए जाएंगे। एक्रोडोंट भी पाए जाएंगे, यानी जो बहुत ही कम, जिनका गम से यानी मसूड़ों से जिनका जुड़ाव कम होता है, यानी वो पूरी तरह से आर इजीली ब्रेकेबल हो सके। जैसे हम कहें कि इस कैविटी के इसको ऊपर दांत को अटैच रहना है तो बिल्कुल सुपीरियर पोर पे ये जुड़े हुए रहेंगे। थीकोडोंट यानी जो बिल्कुल कैविटी के अंदर की तरफ धसे हुए दांत पाए जाएंगे, यानी ये मजबूत दांत होंगे। और प्लूरोडोंट जो एक ही तरफ से, एक ही तरफ से किसी भाग से जुड़े हुए रहते हैं, तो इसमें सबसे लूजली कनेक्टेड एक्रोडोंट होते हैं, फिर प्लूरोडोंट होते हैं और थीकोडोंट सबसे मजबूती दांत होते हैं, जो कि थीकोडोंट पाए जाते हैं क्रोकोडाइल्स में। अब हम समझते हैं रेस्पिरेशन के बारे में, यानी जो श्वसन होता है उसके बारे में। क्योंकि ये स्थल भाग पर आ चुके हैं तो यहाँ पर किसी प्रकार की गिल्स जैसी संरचना नहीं पाई जाती। यहाँ पर लंग्स पाए जाते हैं, यानी फेफड़े पाए जाते हैं सांस के लिए। इसके अलावा श्वसन के लिए बट इन ऑर्डर किलोनिया, हम आगे एक ऑर्डर पढ़ेंगे किलोनिया। किलोनिया जिसमें टर्टल्स आते हैं, टोटोइज आते हैं, कछुए आते हैं, उसमें क्या होता है, cloacal respiration present, cloacal respiration पाया जाता है, यानी जो क्लोइका का भाग होता है वो रेस्पिरेशन में मदद करता है। आगे हम समझेंगे इस चीज को। हम ये यहां पर आप सोचो कि क्लोइकल रेस्पिरेशन की किलोनिया को क्या आवश्यकता पड़ गई, तो इसका आंसर सिंपल सा ये है कि क्योंकि हम जानते हैं कि कुछ, अ, जो टर्टल होते हैं वो पानी के अंदर पाए जाते हैं और उनमें लंग्स पाए जाते हैं, लेकिन वो पानी के अंदर जब रहेंगे तो उनको रेस्पिरेशन की प्रक्रिया किस तरह से होगी, तो उनमें उस समय जब वो पानी के अंदर रहेंगे तब क्लोइकल रेस्पिरेशन उसमें मदद करेगा।
नेक्स्ट हम समझते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी उत्सर्जन तंत्र के बारे में। उत्सर्जन तंत्र पूरी तरह से विकसित होगा, स्थलीय भाग पर पाए जाते हैं, इसलिए इनमें विकसित किडनी पाई जाती है जिसको कहते हैं मेटानेफ्रिक किडनी पाई जाती है। ये वन पेयर में पाई जाती है, यानी एक जोड़ी पाई जाती है। यूरिकोटेलिक होते हैं, ये वन पेयर में पाई जाती है, ये वन पेयर में पाई जाती है। यूरिकोटेलिक होते हैं, यानी ये यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। ये एक स्थलीय भाग का, स्थल भाग पर रहने के अडप्टेशन है। इनको यूरिक एसिड सिक्रीट करने के लिए बहुत ही कम मात्रा की पानी की आवश्यकता पड़ती है। हम इनके जो उत्सर्जन प्रोडक्ट हैं उसको इस तरह से समझ सकते हैं। एक होता है अमोनिया, अमोनिया, दूसरा होता है यूरिया और तीसरा होता है हमारे पास में यूरिक एसिड। अब हम इन तीनों के उत्सर्जन के बारे में बात करें तो सबसे अधिक जो पॉइजनस होता है या हम कहें टॉक्सिक होता है वो अमोनिया होता है। उसके बाद में यूरिया थोड़ा कम टॉक्सिक होता है और यूरिक एसिड उससे भी कम टॉक्सिक होता है। अमोनिया के उत्सर्जन में सबसे अधिक पानी की आवश्यकता पड़ती है। सो जो एनिमल्स जनरली, जनरली ये स्टेटमेंट है कि जो एनिमल्स पानी में रहते हैं वो अमोनोटेलिक होते हैं। जो पानी ले सकते हैं भर-, भरपूर मात्रा में या कुछ हद तक उनको पानी की रिक्वायरमेंट हो उसके लिए यूरोटेलिक होता है, यानी वो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। यूरिक एसिड में क्या होता है, जो कि बहुत ही कम पानी की आवश्यकता होती है उनको यूरिकोटेलिक होते हैं, जैसा कि रेप्टाइल्स होते हैं। अब हम बात करते हैं नर्वस सिस्टम की। जो Class Reptilia है उसका नर्वस सिस्टम कैसा होता है, तो इसमें वेल डेवलप्ड ब्रेन पाया जाता है, पूर्ण विकसित मस्तिष्क पाया जाता है और सेरेब्रम भी विकसित पाया जाता है। 12 पेयर्स क्रेनियल नर्व्स पाई जाती हैं, 12 जोड़ी जो क्रेनियल नर्व्स है वो पाई जाती है। जैसा हमने क्लास एम्फीबिया जो मेंढक वाला जो क्लास था और पाइसेस मछलियों का जो क्लास था उसमें हमने पढ़ा है कि वहां पर 10 पेयर्स क्रेनियल नर्व्स पाई जा रही है। यहाँ पर 2 पेयर एक्स्ट्रा क्रेनियल नर्व्स पाई जा रही है। मीन्स वो जो Class Reptilia है वो दूसरे एनिमल्स फ्रॉग और मछलियों से, फिशेज से एडवांस होते हैं। अब हम बात करते हैं इनके बॉडी के रेगुलेशन से बात। रेप्टाइल्स आर पोइकिलोथर्म्स या हम कहें एक्टोथर्म्स, एक्टोथर्म भी कह सकते हैं, यानी ये बाहरी वातावरण के अनुसार इनका शरीर का तापमान बदलता रहता है। जब पीक लेवल का, जब विंटर हो जाता है, जब बहुत कोल्ड मौसम हो जाता है तो ये हाइबरनेट कर जाते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं रिप्रोडक्शन की, प्रजनन की। रिप्रोडक्शन इसमें सबसे पहले इसमें बात करें फर्टिलाइजेशन की, यानी निषेचन की। निषेचन इनमें आंतरिक होता है। आंतरिक निषेचन की जो प्रक्रिया पाई जाती है वो टेरेस्ट्रियल अडप्टेशन है, यानी स्थलीय आवास पर रहने के लिए वो एक अनुकूलन है। इसमें क्या होता है, मेल कोपुलेटरी ऑर्गन पाया जाता है। इस मेल कोपुलेटरी ऑर्गन जो मेल गैमीट को फीमेल बॉडी में ट्रांसफर करने में मदद मिलता है। मोस्टली ओविपेरस, अधिकांश जो इसके सदस्य हैं वो ओविपेरस होते हैं, अंडे देने का काम करते हैं। सम वीवीपेरस, कुछ वीवीपेरस भी होते हैं, यानी बच्चे देने का काम करते हैं। एग इनके होंगे वो पॉलीलेसिथल होंगे, यानी हम कहें कि उसमें बहुत सारा पित्तक भरा होगा, बहुत सारा जो उसमें न्यूट्रिएंट्स है वो भरा हुआ रहता है। इनके अंडे क्लिडोइक होते हैं। क्लिडोइक एग उनको कहते हैं जो बाहर के द्वारा, बाहर से उनका बाहर का जो आवरण होगा वो कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बना हुआ होगा। बाहर का जो आवरण होगा रफ होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसको कई प्रकार की विषम परिस्थितियों से सामना करना पड़ता है। रेप्टाइल्स, जैसा कि आपको ये भी पता है कि ये डेजर्ट में भी मिलते हैं बहुतायत में, तो इनके एग वहाँ के एक्सट्रीम लेवल की गर्मी में कैसे सर्वाइव करेंगे, तो इस चीज़ों के अडप्टेशन के लिए इनके जो एग होते हैं वो क्लेडोइक प्रकार के होते हैं, यानी उनके बाहर कैल्शियम कार्बोनेट का कवच पाया जाता है। अब हम समझते हैं एमनियोटा के बारे में। एमनियोटा क्या होता है पहले तो ये समझते हैं। एमनियोटा उन ग्रुप्स को, उन एनिमल्स को रखा गया है एमनियोटा में जिनमें एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन पाई जाती है, उनको एमनियोटा कहते हैं। एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन एमनियोन होती है, कोरियोन, एलेंटोइस, तो कई प्रकार की जो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है वो Class Reptilia में पाई जाती है। डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, यानी रेप्ट, Class Reptilia Reptiles में जो परिवर्तन होता है वो प्रत्यक्ष प्रकार का होता है, यानी इनमें लार्वा अवस्था अनुपस्थित होती है। पेरेंटल केयर इनमें पाई जाती है लेकिन कम होती है इनमें पेरेंटल केयर, जैसा कि आपने क्रोकोडाइल में देखा होगा, पाई जाती है लेकिन कम पाई जाती है। सेक्सेस आर सेपरेट, यानी ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, एक बॉडी के ऊपर सिर्फ एक ही प्रकार के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पाए जाएंगे, यानी मेल और फीमेल दोनों सेपरेट होंगे। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, इसके बारे में बात कर चुके हैं, ओविपेरस होंगे और डेवलपमेंट डायरेक्ट होगा।
अब हम समझते हैं Classification के बारे में, जो Reptilia का जो वर्गीकरण किया गया है उसके बारे में। Classification का जो आधार है सबसे पहले उसको समझते हैं। Classification based on the presence oblique absence and number of temporal fossae in temporal region of skull. जो इनका स्कल का जो भाग है, स्कल के कई प्रकार के पार्ट होते हैं, जैसे फ्रंटल हो गया, टेम्पोरल, ऑक्सीपिटल, पैराइटल, ये स्कल के भाग होते हैं। Class Reptilia में जो टेम्पोरल रीजन है वहां पर कैविटी पाई जाती है, उस कैविटी को कहते हैं टेम्पोरल फोसे। इस टेम्पोरल फोसे कुछ एनिमल्स में पाई जाती है, किसी में एक जोड़ी में पाई जाएंगी, किसी में दो जोड़ी में पाई जाएंगी, किसी में ऊपर की तरफ एक जोड़ी पाई जाएगी। ऊपर वाली जो बोन्स की तरफ जब हम इनका स्कल के बारे में स्केलेटन सिस्टम जब पढ़ेंगे उसमें बताएंगे कि ये इसकी पोजीशन किस आधार पर है। इस आधार पर यानी इन टेम्पोरल फोसा के नंबर के आधार पर, इनकी उपस्थिति या अनुपस्थिति के आधार पर हमने इसको कुछ सब क्लास में डिवाइड किया गया है। Class Reptilia को सब क्लास में डिवाइड किया गया है, पांच सब क्लास में डिवाइड किया गया है, जिसमें से जो तीन क्लास सब क्लास है वो विलुप्त हो चुकी है, ये एक्सटिंक्ट हो चुकी है, यानी ये अब इनका कोई सदस्य जीवित नहीं है, ये विलुप्त हो चुके हैं। बाकी जो हमारे दो ऊपर के जो ग्रुप हैं वो दोनों वर्तमान में इसके सदस्य पाए जाते हैं। सबसे पहले सब क्लास एनाप्सिडा, दूसरी जो क्लास है यूराप्सिडा, तीसरी जो सब क्लास है पैराप्सिडा, फोर्थ जो है सिनाप्सिडा एंड फिफ्थ है डायप्सिडा। ये पांच प्रकार की इसकी सब क्लास पाई जाती है। इनमें से एनाप्सिडा और डायप्सिडा के सदस्य ही जीवित हैं। यूरेप्सिडा, पैराप्सिडा एंड सिनाप्सिडा, इन तीनों के सदस्य कोई भी वर्तमान में जीवित नहीं पाए जाएंगे, ये ध्यान रखेंगे। तो हमारा जो आज हम बात करेंगे एनाप्सिडा के बारे में और डायप्सिडा के बारे में बात करेंगे। शुरू करते हैं। सबसे पहले एनाप्सिडा को देखते हैं। एनाप्सिडा में क्या होता है? एनेप्सिडा सब क्लास एनाप्सिडा, इसमें क्या होता है? टेम्पोरल फोसे एब्सेंट होता है, यानी एनाप्सिडा मींस एब्सेंट। इसमें जो, जो जो फोसा पाया जा रहा था टेम्पोरल रीजन में वो अनुपस्थित होता है। स्कल में जो टेम्पोरल फोसा पाया जा रहा था वो इसमें नहीं पाया जाता है। इसको दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। एक ऑर्डर है कोटाइलोसोरिया कोटाइलोसोरिया के एनिमल्स एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यानी इसके सदस्य भी विलुप्त हो चुके हैं। एग्जाम्पल सिमानरिया, जो सिमानरिया है उसको connecting link between amphibians and Reptilia, जो एम्फीबिया है और Reptilia है उनके बीच की योजक कड़ी सिमानरिया को कहा गया है। इसके सदस्य सभी विलुप्त हो चुके हैं, आप ध्यान रखेंगे। दूसरा जो ऑर्डर है किलोनिया, इसमें क्या होता है, सबसे पहले इसमें आप ध्यान रखेंगे टोटोइज आते हैं और टर्टल्स आते हैं। इसके अलावा टेपेरिन्स भी इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं, यानी आप जैसे आप अपने आसपास कछुए देखते हैं उनके करेक्टर के आधार पर। बॉडी इनकी ब्रॉड होती है, चौड़ी होती है, अंडे के समान होती है। इनका हैबिटाट स्थलीय भाग पर भी हो सकता है और एक्वेटिक भी हो सकता है, यानी पानी के अंदर भी ये पाए जाते हैं। Body is covered by shell, body shell के द्वारा कवर रहती है जिसके कहते हैं कैरापेस। कैरापेस जो कि पृष्ठ सरफेस पे वाला जो सेल होगा वो कहलाता है, और प्लूस्ट्रॉन जो वेंट्रल सरफेस पे जो सेल पाया जा रहा है उसको कहते हैं। Foot have nails and web, जो पैर होंगे उनमें नाखून पाए जाएँगे और जाल पाया जाएगा जो कि वेब तैरने में मदद करेगा। Neck, limbs and tail have scales, इनकी बॉडी पर नेक वाले रीजन पे, पैरों के ऊपर, पूंछ के ऊपर स्केल्स पाए जाते हैं। क्लोइकल रेस्पिरेशन इनमें पाया जाता है, यानी जो अवस्कर जो श्वसन की जो प्रक्रिया होती है वो अनाप्सिडा में पाई जाती है। ओविपेरस होते हैं, अंडे देने का काम करते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो टेस्टुडो जिसको टेरेस्ट्रियल टोर्टोइज कहते हैं, किलोन जिसको मैराइन टर्टल कहते हैं, इसके अलावा टेपेरिन्स भी इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। इनके हमें कुछ डायग्राम के थ्रू देख लेते हैं इनको। यहाँ पर जो एक हमें जो दिखाई दे रहा है आपको, इसको कहते हैं इंडियन फ्लैप सेल टर्टल। ये टर्टल है, आप ध्यान रखेंगे टोर्टोइज नहीं है, क्योंकि आप ध्यान से देखेंगे इसके जो फिंगर्स हैं उनके बीच में यहाँ पर आपको जाल दिखाई देगा, यहाँ इसकी फिर एक फिंगर है, यहाँ फिर आपको वेब दिखाई देता है, यानी ये तैरने के लिए इस काम में लेते हैं इसको। दूसरा आपको स्टार टोर्टोइज जो आपके आसपास देखने को मिलता है, स्टार टोर्टोइज। स्टार टोर्टोइज ये स्थलीय भाग पर पाया जाता है, यानी ये इस भूमि पर रहने के लिए अनुकूलित होता है। देख रहे हैं यहाँ पर इसके तीन एग्स भी दिखाए गए हैं, यानी ये ओविपेरस होते हैं, ये हमें पता चल गया है। इसके अलावा हमें एक और टर्टल यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो मैरीन हैबिटाट में पाया जा रहा है। नेक्स्ट हम समझते हैं दूसरी जो सब क्लास है उसके बारे में, डायप्सिडा।
डायएप्सिडा के बारे में। डायप्सिडा है, उसमें टेम्पोरल फोसे टू पेयर्स में पाई जाती है, यानी टेम्पोरल फोसे चार पाई जाती है। वन पेयर सुपीरियर होते हैं और वन पेयर इंफीरियर होते हैं। इनकी जो पोजीशन के आधार पर दो सुपीरियर होते हैं और दो इंफीरियर होते हैं। इसको कुछ ऑर्डर्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला ऑर्डर है रिंकोसिफेलिया, दूसरा ऑर्डर है स्क्वामाटा और थर्ड जो ऑर्डर है क्रोकोडिलिया। एक एक को हम पढ़ते हैं। सबसे पहले order first Rhynchocephalia. Rhynchocephalia Diapsida के अंतर्गत शामिल है, जिसके अंतर्गत अधिकांश सदस्य विलुप्त हो चुके हैं। एक ही इसकी स्पीसीज पूरे संसार भर में पाई जाती है, वो भी न्यूजीलैंड में पाई जाती है। मैक्सिमम स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, अधिकांश इसकी जातियां विलुप्त हो चुकी है। एक सिंगल स्पीसीज पाई जाती है जो कि न्यूजीलैंड में पाई जाती है। टेल लेटरली कंप्रेस्ड होती है। इसकी जो पूंछ होती है, जो पूंछ होती है वो पार्श्वतः संपीड़ित होते हैं और ये लिजार्ड लाइक होते हैं, यानी छिपकली के समान होते हैं। आपको जैसे डायग्राम में दिखाया गया है, आप इसको गिरगिट के समान, लिजार्ड के समान ये दिखाई दे रहे हैं। इसकी जो एक स्पीसीज है उसको कहते हैं स्पिनोडोन पंक्टेटम। इसको टुआटारा भी कहते हैं, टुआटारा भी कहते हैं और ये एक लिविंग फॉसिल है। लिविंग फॉसिल के बारे में हम ये समझ चुके हैं कि लिविंग फॉसिल उसको कहा जाता है जिसकी अधिकांश जातियां विलुप्त हो चुकी है, जो वर्तमान में कोई जीवित नहीं पाई जा रही है, और वो जो एनिमल्स हैं लाखों सालों से वह एग्जिस्ट कर रहा है उसी फॉर्म में, उसी स्पीशीज के रूप में, तो उसको हम लिविंग फॉसिल की संज्ञा देते हैं। नेक्स्ट ऑर्डर सेकंड की बात करते हैं स्क्वामाटा। स्क्वेमेटा की बात करें, स्क्वेमेटा के अंतर्गत आप ध्यान रखेंगे इसमें स्नेक यानी जो सांप होते हैं और लिजर्ड यानी जो छिपकलियां होती है वो इसके अंतर्गत छिपकलियां होती है, वो इसके अंतर्गत शामिल होती हैं। टीथ इनमें एक्रोडोंट और प्लूरोडोंट टाइप के होते हैं। हॉर्न हनी स्केल्स प्रेजेंट, इनमें जो हॉर्नी स्केल्स पाए जाते हैं, एक्चुअली हॉर्नी स्केल्स पाए जाते हैं। स्टडी ऑफ लिजर्ड, छिपकलियों का अध्ययन सोरोलॉजी कहलाता है। ध्यान रखेंगे आप लोग ये टर्मिनोलॉजी, जो छिपकलियों का अध्ययन सोरोलॉजी कहलाता है। स्टडी ऑफ स्नेक ओफियोलॉजी कहलाता है।
जिसको हम कह सकते हैं सर्पेंटोलॉजी भी कह सकते हैं। स्क्वेमेटा के अंतर्गत हम समझ में आ गया, इसके अंतर्गत स्नेक एंड लिजर्ड शामिल हैं। इन्हीं को हम थोड़ा सा इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम लिजर्ड जो छिपकलियाँ हैं उनके एग्जाम्पल देखते हैं, जिसमें पहला एग्जाम्पल है हेमीडेक्टाइलस, जिसको वाल लिजर्ड कह सकते हैं या हाउस लिजर्ड भी कह सकते हैं, यानी घरेलू छिपकली जिसको कहते हैं। ये हेमीडेक्टाइलस है। डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे, आप अपने घरों में भी देख सकते हैं। सेकंड जो है उसको कहते हैं एग्जाम्पल जो कैलोटिस है। कैलोटिस अलग अलग प्रकार की स्पीसीज पाई जाती है, जैसे अपने आसपास जो कैलोटिस वर्सिकोलर जो देखने को मिलती है, इसको गार्डन लिजार्ड कहते हैं, क्योंकि हमारा जो आसपास का जो एरिया होता है, हमारे जो गार्डन होता है, उनमें जनरली ये जो छिपकली है वो आसानी से देखने को हमें मिल जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करते हैं छिपकली की ड्रेको। ड्रेको भी एक प्रकार की छिपकली है, इसको फ्लाइंग लिजर्ड कहते हैं। इसका डायग्राम देखिए आप, ये इसकी यहाँ से इसकी स्ट्रक्चर इस तरह से है और ये इस तरह से। इसके क्या है, जो यहाँ की स्किन थी यहाँ वाले भाग की, वो फैल चुकी है और फैल कर पटेजियम का फॉर्मेशन करती है। और पटेजियम ये क्या करता है, ये कोई वास्तव में फ्लाइंग इसको उड़ने उड़ने में मदद नहीं करता, ये सिर्फ ग्लाइड करने का काम करते हैं। ग्लाइडिंग क्या होती है, मान लीजिए कि कोई लिजर्ड किसी पेड़ के ऊपर कहीं टहनी पर बैठी हुई है और ऐसे ही कोई दूसरा पेड़ है वो भी पास में ही है नज़दीक, और जैसे मान लीजिए कि यहाँ एक ड्रेको बैठा हुआ है, ड्रेको जो अपनी लिजर्ड है वो बैठा हुआ है, ये उड़ के दूसरे पेड़ के ऊपर की तरफ नहीं जा सकती, ये सिर्फ ग्लाइड करके यानी अब पंखों को फैलाकर थोड़ा नीचे की डायरेक्शन में आती है। फिर अगर इसको जाना होगा तो ये चिपक के रैंक कर इसके चिपकती हुई फिर ऊपर जाएगी, फिर या तो नीचे की तरफ ग्लाइड करेगी। ये ऊपर की तरफ, नीचे से ऊपर की तरफ उड़ नहीं सकती, हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ ये ग्लाइड करते हुए आराम से आती है। तो इसलिए जनरली इसको ऐसे समझा जाता है कि ये उड़ती है, नहीं फ्लाइंग लिजर्ड कहा गया है, लेकिन उड़ती नहीं है वास्तव में, ये सिर्फ ग्लाइड करने का इसका काम करती है। नेक्स्ट एग्जांपल्स देखते हैं कैमेलियन। कैमेलियन आपने देखा होगा, बहुत ही धीमी चाल से चलती हुई, इसकी आँखें भी बहुत चारों तरफ से घूमने वाली होती है, या आपने अपने आसपास भी देखा होगा। इसकी जो टेल होती है वो प्री प्रीहेंसाइल होती है। प्रीहेंसाइल मतलब ये किसी टहनी के ऊपर राउंड फॉर्म में लिपट जाती है और उस चिपकने में भी मदद करती है। इसको कहते हैं आर्बोरियल लिजर्ड कहते हैं।
ये वीवीपेरस होती है, यानी बच्चे देने का काम करती है। ये ऐसी छिपकली है जो बच्चे देने का काम करती है। नेक्स्ट कुछ और छिपकलियां देख लेते हैं, जैसे कि वेरानस, जिसको आप लोग गोहे के नाम से जानते हैं, जिसको मॉनिटर लिजार्ड कहते हैं, और यह लार्जेस्ट लिविंग लिजार्ड है। जितनी भी छिपकलियां हैं उन सब में सबसे बड़ी छिपकली है ये। आपने आसपास आपने देखा होगा, इसमें पॉइजन नहीं होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हीलोडर्मा की, जो अपने इंडिया में नहीं पाए जाते हैं। इंडिया के बाहर इसकी स्पीशीज जरूर पाई जाती है, इंडिया में नहीं पाए जाते हैं, और यह एकमात्र पॉइजनस लिजर्ड होती है। इसके अलावा कोई भी ऐसी लिजर्ड नहीं है, छिपकली नहीं है जिसमें जहर पाया जाता हो। यही एकमात्र पॉइजनस ग्लैंड रखती है, और इसमें जो पॉइजनस ग्लैंड होती है वो सबलिंगुअल ग्लैंड्स का मॉडिफिकेशन है। इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग एग्जांपल लिजर्ड में ओफियोसोरस। ओफियो, जैसे आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, ओफियो जो सोरस है उसको कहते हैं ग्लास स्नेक, या हम कहें लिम्बलेस लिजार्ड, यानी जिसके पास पैर नहीं पाए जाता हो ऐसी छिपकली। ये उन छिपकलियों में शामिल है जिसके पैर नहीं पाए जाते हैं। तो ये एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अब हम बात करते हैं कुछ स्नेक के एग्जाम्पल्स, यानी जो सांप होते हैं उनके उदाहरण समझते हैं। सबसे पहले हम इसको इस तरह से पढ़ते हैं कि हमें कोई पूछे कि नॉन पॉइजनस स्नेक कौन से हैं और पॉइजनस स्नेक कौन से हैं, तो उस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको लिखा है आप लोगों के लिए। सबसे पहले देखते हैं नॉन पॉइजनस स्नेक के बारे में, यानी जिनमें जहर नहीं पाया जाता है उन स्नेक का एग्जाम्पल देखते हैं, जिसमें सबसे पहले है पाइथन मॉलरस, जिसको रॉक पाइथन भी कहते हैं। पाइथन मॉलरस जिसको रॉक पाइथन भी कहते हैं, क्योंकि ये जनरली पहाड़ों के ऊपर, चट्टानों के ऊपर पाया जाता है। ये सबसे बड़ा सांप होता है, जैसा कि यहाँ आपको पाइथन का डायग्राम दिखाई दे रहा है। दूसरा है टायस म्यूकोसा। टायस म्यूकोसा जिसको रेड स्नेक कहते हैं या फ्रेंड ऑफ फार्मर कहते हैं। Ptyas mucosa actually red snake इसलिए कहा जाता है इसको क्योंकि ये खेत में जितने भी चूहे होते हैं, चूहों को खाने का काम करता है। तो जो चूहे जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं उससे बचाने का ये सांप उसमें मदद करता है, इसलिए इसको किसानों का दोस्त कहा जाता है, मित्र कहा जाता है। नेक्स्ट समझते हैं एरिक्स जोहिनी, जिसको सैंड बोआ कहते हैं, जो मिट्टी में पाया जाता है। ये सैंड बोआ आपको यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया है। ये जनरली आपको बहुत आसानी से देखने को मिल जाएगी। इनमें किसी में भी पॉइजन नहीं पाया जाता है। टिफ्लोफस, जिसमें ब्लाइंड स्नेक कहते हैं, छोटा सा सांप होता है।
इन जितने भी एग्जाम्पल हैं उसमें पॉइजन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉइजनस स्नेक के बारे में, जिनमें जहर पाया जाता है उन स्नेक की बात करते हैं, जिसमें सबसे पहले है हाइड्रोफिस। हाइड्रोफिस मैराइन स्नेक होते हैं जो समुद्री पानी में जो पाए जाते हैं, जो समुद्री पानी में पाए जाते हैं, इसके लिए समुद्री सांप कहते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पर जो पहला डायग्राम है ये सी स्नेक है, जिसकी पूंछ आपको यहाँ से इस पोर से तो नहीं दिखाई देगी, लेकिन ये जो पूंछ होती है ये चपटी होती है, बिल्कुल चपटी हुई होती है, जिससे क्या है ये पानी में थोड़ा सा तैरने में मदद मिलती है। नाजा नाजा जिसको इंडियन कोबरा कहते हैं, यहाँ पर इंडिया, इंडियन कोबरा आपको दिखाया गया है। इसको बाइनोसिलेट भी कहते हैं क्योंकि इसमें दो इस तरह के सिलेट आपको देखने को मिलते हैं। बुंगारस जो कि क्रेट से संबंधित है, क्रेट की कैटेगरी में शामिल किया गया है। क्रोटलस, क्रोटलस जो स्नेक है उसको रेटल स्नेक कहते हैं, क्योंकि आप इसकी जब टेल देखेंगे, ये इसकी टेल है, इसकी टेल जब ये मूव करता है या गति करता है तो हल्का सा इसमें हल्की सी आवाज़ आती है, तो इसलिए इसको आवाज़ करने वाला स्नेक कहते हैं, रेटल स्नेक कहते हैं। ये विविपेरस होता है, बच्चे देने का काम करता है। वाइपेरा, ये वाइपर की कैटेगरी में है, ये भी विविपेरस होता है और इसका जो पॉइजनस होता है वो हीमोटॉक्सिक होता है। हीमोटॉक्सिक, हीम का मतलब आप जानते हैं ब्लड से संबंधित है, यानी ब्लड में जो पॉइजन पैदा करे उस तरह का सांप होता है ये। जबकि कोबरा का जो सांप होता है वो न्यूरोटॉक्सिक होता है, यानी वो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, जबकि वाइपर का हीमोटॉक्सिक होता है, यानी वो ब्लड को प्रभावित करता है, ब्लड के क्लोट बनाने का काम करता है। नेक्स्ट आप समझते हैं अगले ऑर्डर के बारे में, क्रोकोडिलिया के बारे में, जो हमारा लास्ट ऑर्डर है। इसमें क्रोकोडाइल शामिल है, एलिगेटर शामिल है और ग्रेवियलस, गेवियलस जिसको घड़ियाल कहते हैं, घड़ियाल ये इसके अंतर्गत शामिल होते हैं। घड़ियाल आपको इंडियन रीजन में आराम से देखने को मिलते हैं, क्रोकोडाइल भी आपको आसपास देखने को मिल जाएंगे। एलिगेटर अपने यहाँ इंडिया में नहीं पाया जाता है, ये नॉर्थ अमेरिका और चाइना में पाया जाता है। लार्जेस्ट रेप्टाइल्स हैं वर्तमान में लिविंग में। Skin covered by bony scutes, skin के ऊपर बोनी स्क्यूट्स आपको छोटे छोटे ये दिखाई दे रहे होंगे। फोर चैम्बर हार्ट पाया जाता है, इनमें चार कक्ष पाए जाते हैं हृदय में। यूरिन, यूरिनरी जो ब्लैडर होता है, मूत्राशय जो होता है वो इनमें एब्सेंट होता है। एग्जाम्पल इसके क्रोकोडाइल, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाया गया है। गेवियलिस, गेवियलिस आपको दिखाई दे रहा है, ये कहते हैं इसको घड़ियाल कहते हैं हिंदी में। ये जो एग्जाम्पल आपको अपने आसपास नोट के आधार पर आप पहचान कर सकते हैं घड़ियाल की। और नेक्स्ट है एलिगेटर जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये थे कुछ इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल Class Reptilia के।
उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। आपको कोई डाउट हो, कुछ क्वेश्चंस हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। सभी को धन्यवाद। Thanks you.